भक्तों, स्त्री मरते दम तक गुलामी करेगी, प्यार में दीवानी हो जाएगी, हमेशा हमेशा आपके प्यार में तड़पने लगेगी। सिर्फ दो कील यहाँ गाड़ दो और फिर देखो चमत्कार। जी हाँ, यदि आप वशीकरण कर करके थक चुके हैं और आपको सफलता नहीं मिल पा रही है तो आज हम आपके लिए मोहब्बत में जीत हासिल करने का, प्यार में जीत हासिल करने का बड़ा ही पावरफुल और एक महाशक्तिशाली विधि टोटका अमल आज हम आपको बताएंगे, जिसको यदि आप अच्छे से समझ लेते हैं और जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे वैसे इस विधि को आप कर देते हैं तो पल भर में ही किसी भी लड़का लड़की को अपनी मोहब्बत में बेचैन कर सकते हैं, अपनी मोहब्बत में उसको तड़पा सकते हैं, अपने प्यार में उसको पागल दीवाना बना सकते हैं। लड़का लड़की हर समय आप ही के बारे में सोचेगी, हर समय आप ही के ख्यालों में खोई रहेगी, आप ही से बात करेगी, हमेशा हमेशा आप ही को देखना पसंद करेगी। जी हाँ, सिर्फ दो कील यहाँ गाड़ दीजिए और फिर देखिए चमत्कार। कोई भी इसको कर सकता है, किसी के लिए भी कर सकता है, फिर चाहे वह आपका कोई पति हो, पत्नी हो, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, कोई भी हो, किसी के लिए भी आप इस विधि को कर सकते हैं। घर बैठे कर सकते हैं, मुफ्त में कर सकते हैं। इसके लिए आपको किसी तांत्रिक, मौलवी, बाबा, पंडित किसी के पास जाने की कोई आवश्यकता नहीं। आप खुद से घर बैठे मुफ्त में इस विधि को कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको इसकी पूरी विधि बताता हूँ कि कैसे और किस प्रकार से इसको आपको करना है। इसको करने के लिए आपको एक वाइट प्लेन पेपर इस तरह से ले लेना है और दो कील ले लेनी है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने प्यार का मन ही मन ध्यान करना है, उसका चेहरा सा अपने दिलो दिमाग में आपको बसाना है, उसको याद करना है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको दिन बता देता हूँ किस दिन इस विधि को करें। यह विधि आप शनिवार और मंगलवार के दिन करें। हर वीडियो में मैं आपको बताता हूं कि शनिवार और मंगलवार के दिन अगर कोई भी हम वशीकरण टोटका करते हैं तो इसका बहुत ही जल्दी रिजल्ट देखने को मिलता है, बहुत ही जल्दी इसका परिणाम देखने को मिलता है। जो भी तंत्र क्रिया वगैरह की जाती है वो ज़्यादातर शनिवार और मंगलवार के दिन ही ज़्यादातर की जाती है। तो आपको क्या करना है, दो कील लेनी है, इस तरह से लोहे की कील होनी चाहिए, नई कील होनी चाहिए, जंग लगी हुई नहीं चलेगी, ठीक है। दो कील ले लेनी है। अब आपको क्या करना है, अपने प्यार का मन ही मन ध्यान करना है और एक मंत्र हम बता रहे हैं, वो मंत्र आपको बोलना है। दक्षिण दिशा की ओर मुख करके आपको बैठ जाना है, ठीक है, और इस मंत्र को आपको बोलना है। वशीकरण का यह एक रियल और सच्चा मंत्र है, ठीक है, सिद्ध मंत्र है। ओम छोम छोम। मंत्र को कितनी बार बोलना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। भैरवाय, ठीक है, भैरवाय अमुक। अमुक के स्थान पर यहाँ पर अपने प्यार का नाम का उच्चारण करना है, जिसको भी आप अपने वश में करना चाहते हैं उसके नाम का आपको उच्चारण करना है। अमुक वश स्वाहा, ठीक है। इस मंत्र को आपको बोलना है, कितनी बार बोलना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये मंत्र आपको इस तरह से कील अपने हाथ में लेनी है, ठीक है। अपने प्यार का मन ही मन ध्यान करना है, इसको कील को अपने सर से इस तरह से 7 बार घुमा लेना है और इस मंत्र को आपको बोलना है। इस मंत्र को आपको 333 बार बोलना है, ठीक है। 333 बार जब आप इसके ऊपर ये मंत्र बोल देंगे तो ये कील सिद्ध हो जाएंगी। अब इन कील को ले जा कर के आपको घर से बाहर जाना है और कहीं सुनसान जगह पर कोई आपको वृक्ष दिखाई दे, पेड़ दिखाई दे, उस पेड़ के नीचे आपको इसको गाड़ देना है, ठीक है। बस ये छोटा सा कार्य आपको करना है और इसका बहुत ही पावरफुल आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। जी हाँ, जिसको भी आप अपने वश में करना चाहेंगे वह आपकी मोहब्बत में बेचैन हो जाएगी, आपकी मोहब्बत में तड़पने लगेगी। इसमें आपको बस मंत्र के बीच में उसका नाम बोलना है, ठीक है, और वह आपकी मोहब्बत में बेचैन हो जाएगी। बस आपको कील किसी सुनसान जगह पर पेड़ के नीचे जा कर के गाड़ देनी है, तुरंत आपसे मिलने के लिए बेचैन हो जाएगी, हमेशा हमेशा आपके ख्यालों में खोई रहेगी। फिर चाहे कितनी भी दूर क्यों ना रूट करके चली गई हो, तुरंत आपके पास चली आएगी, आपसे संपर्क बनाने की कोशिश करेगी।